बोलिए जे श्री राम जे श्री राम पहला धाचा तूट गया दूसरा धाचा तूट गया तीसरा धाचा तूटी नहीं रहा था समय लग रहा था मुझे याद है चार साड़े चार पौने पाच बज गए थे बीच में किसी ने कह दिया कि CRPF आ रही है रास्ते रोकना है चले गए हम लोग रास्तों पर सोए कोई CRPF नहीं आई वापिस हम लोग आए तब तक बहुत प्रयास चल रहे थे और तकरीबन कुछ शाम हो रही थी उससे जस पहले वो तीसरा धाचा भी गिरा और मुझे याद है हमारे साथ एक बड़े बुढ़े वक्ति हमारे नाकपूर से हमारे साथ आए थे और जैसे धाचा गिरा वो वक्ति मानो 20 साल के हो ऐसे नाचे और वहाँ पर उस समय का जो उत्साहता जो उल्हास था जो कारसे जीवक यहां पर है जो वहां पर मौझूद थे उन्होंने वो देखा होगा मैं ऐसा मानता हूं कि जीवन में इतना रोमांच मैंने कभी अनुभाव नहीं किया इस प्रकार का रोमांच हमको वहां पर देखने को मिला और वो धाचा तूटा धाचा तूटने के बाद कारसेवक रुके नहीं कौन करे मंदिर निर्माण पुलिस पीएसी और जवाण और पुलीस के सामने जब यह नारा लगा जाता था तो वह भी नारा लगाता था और इस प्रकार से पुलीस का भी बड़ा उसमें था और जो हम कहते थे राम लला हम आएंगे मंदिर वही बनाएंगे वो मंदिर 6 दिसंबर 92 की रात को ही बना उसके बाद नारा राम लला हम आएंगे मंदिर भव्या बनाएंगे वो भव्या मंदिर कल से बनने वाला है मंदिर वही बनाएंगे तारीक नहीं बताएंगे हमारे दोस्त भी लिखते थे पेपर में भी लिखते थे उनके नाक पर डंके की चोट पर मंदिर वही बनेगा शान से बनेगा और कल बनेगा और कल से शुरुवात होगी मैं यहाँ पर आया हूँ एक कार सेवक के रूप में और मुझे बहुत फक्र है कि सारी कार से आओ में मैं सम्मिलित हुआ और पहले दिन से राम जन्ब भूमी के आंदोलन से मैं जुड़ा मुझे याद है कि मेरी उम्र 18-19 साल की होगी जिस समय सबसे पहले मेरे उपर राम शीला पूजन में एक खंड की जिम्मेदारी दी गई और हम जानते हैं खंड मतलब एक वाड था और बताया गया कि इस खंड में जितने उपखंड है जितने बूत है उसमें राम शीला पूजन होना चाहिए और राम शीला आई और उस समय का जो माहौल था मैं एक एक उपखंड में जाता था और वहाँ पर जिनका संग विचारों से भारतिय जनता परटी के विचारों से कोई मेल नहीं है ऐसे लोगों के पास जाता था और उनको कहता था कि आपको जजमान बनना है ये शीला पूजन तो आपके हाथ से होगा और यकीन मानिये जिसके पास गया किसी भी व्यक्ति ने मुझे ये नहीं कहा कि मैं नहीं आऊंगा मुझे याद है हमारे महले में मद्यप्रदेश कॉंग्रेस के बड़े नेता रहते थे उनके उमर काफी थी पूर्वे में मंत्री रहते कई सालों तक विधायक भी रहते हैं मद्यप्रदेश में और महाराणा प्रताप जी के वन्शश थे मैं उनके पास गया मैंने का चाचा जी प्रभुश्री राम का भव्य मंदिर बनेगा उस मंदिर की शीला का पूजन करना है और शीला पूजन के प्रमुक आपको बनना है उन्हेंने का बेटा बिलकुल बनूँगा क्यों ने बनूँगा मैं हिंदू हूँ और अगर प्रभुश्री राम का मंदिर बनता है तो मेरे विचार कोई भी हो पर मैं पहले हिंदू हूँ और उन्होंने जजमान पद स्विकारा और एक भव्यासा कारेक्रम हुआ और उसके चलते सारे दस उपखंडों में इस कारेक्रम को हमने पूरा किया और वहाँ पर पूजा होती थी 200, 300, 400 वहाँ के लोग परिवार पूजा में बैठते थे उसके बाद उसकी एक बड़ी पालखी निकाली जाती थी और पुरा महुला उसमें उवन पड़ता था और मुझे ऐसा लगता ही कि एक जो वातावरन उससे तयार होता था एक प्रकार की आध्यात्मिक शक्ति उससे जो निर्मान होती थी मैं ऐसा मानता हूँ राम मंदिर के इस आंदोलन की नियू इस राम शीला पूजन के कारेकरम से निश्चित रूप से रखी गई मुझे याद है 1990 का राम शीद जो हम लोगों ने कार सेवा की तैयारिया शुरू हुई और उस समय में 20 साल का था मैं अखिल भारतिय विद्यार्थी परिचत का काम करता था और ये तैय हुआ कि विद्यार्थी परिचत के और से हम सब लोग मिलकर आयोध्या जाएंगे एक बड़ी सी टोली ली ट्रेन में बैठे उस समय तो तैय था कोई टिकेट निकालेगा नहीं सबको विदाव टिकेटी जाना था जिसको जहां जगह मिले वहां बैठो और ट्रेन में बैठे और सिधे इलाबाद पहुँचे और इलाबाद पर इतना बताया गया था कि देवरा बाबा के आश्रम में चले जाओ आगे की सूचनाय वहां पर मिलेगी तो उत्रे देखा आधे शहर में कर्फ्यू लगा है कहा जाना पता नहीं है कोई रास्ता बताने को नहीं है साथ में सारे लोग 18, 19, 20, 21 साल के तो मैं उन सब को लेकर मैंने कहा नेरू जी का घर अनन्भवन वहां पर एक लॉन है मैंने का यहां बैठो मैं और एक हमारे मित्र उदेडबले हम लोग हमने का हम जाते देवराबाबा का आश्रम ढूणते है और उस आश्रम में जाकर वहां पर क्या इंस्ट्रक्शन अपने लिए है वह इंस्ट्रक्शन्स हम लोग लेकर आएंगे और हम दोनों गए काफी मारपिट कहीं चल रहे थी कई पुलीस का अत्याचार चल रहा था एक जगा गोली चलते देखी और ऐसे में वहां पहुचे पहुचने के बार वहां पर और यह करीब 30 तारीक का कारेकरम था यह 20 तारीक की बात होगी हम बहुत पहले गए थे और वहां पर एक अधिकारी मिले हमारे महराश के थे और उन्होंने कहा कि देखो अब जो लोग चले गए वो तो चले गए आज से सब बंद है अब ट्रेने भी नहीं जाएगी अब बसे भी नहीं जाएगी सारी नाकाबंदी लगी है इसलिए तै हुआ है कि सारे के सारे लोग यहीं सत्याग्रह करेंगे इलाबाद की जेल नईनी की जेल यह तो पूरी भर चुकी है और इसलिए यहां पर कुछ मेक्शिफ्ट वहां पर जेले तैयार की गई थी इन जेलों में अब जाना है अपने को सत्याग्रह करना है मैं वापिस आया हमारे टोले को मैंने बताया कि इस प्रकार के आदेश है शाम को सत्याग्रह करना है पर मैंने का मैं सत्याग्रह में नहीं आने वाला मैंने का, मैंने तो ये तै किया है कि चाहे जो हो जाए, मैं आयोध्या जाओंगा और इसलिए जो मेरे साथ चलना चाहता है, वो रुख जाए बाकी सारे लोग सत्याग्र करे और आठ लोगों ने हमने तै कि चाहे जो हो पैदल जाना पड़े जैसे भी जाना पड़े हम लोग तो अयोध्या जाएंगे बाकी लोगों का शाम को सत्याग रहुआ वो मेक्शिफ जेल में ट्रांसफर हो गए हम वापिस देवरा बाबा के आश्रम में आए और आश्रम में आकर फिर वहां पूछा उन्होंने का अभी तो जाने का कोई सिलसिला नहीं है प्रपचिस चब्विस तारीक को शायद शंकराचारे जी जाएंगे और उनके साथ पैदल सब लोग निकलेंगे और एक बड़ा टोला उनके साथ पैदल जाएगा अगर आप जाना चाहते तो उनके साथ आप जा सकते हो तो हम लोगोंने का अभ रहेंगे कहा तो वहीं पास में सीतारा मंदिर था वहां गया उसके पुजारी जी को कहा कि हम साताथ लोग है कार सेवा के लिए आये है उननोंने का बेटा कार सेवा के लिए तो बड़े पवित्रकारे के लिए आये हो अमने का रहने को जगा नहीं आजाओ अंदर बाहर से बढ़ा छोटा दिखता था छोटा सा द्वार था अंदर बहुत बढ़ा मंदिर था तीन चार मंजिला मंदिर था उन्होंने का रहो यहां पर तो वहां रहने लग गए दिन बर सित्ता राम सित्ता राम सित्ता राम भजन करते थे वो तीन बार भोजन खिलाते थे तो भोजन करते थे सुबह सुबह संगम पर जाकर नाते थे वही पर हनुमान जी का बड़ी सोयू मुर्तिय मंदिर ता अमारोज दर्शन लेते थे और हालत ये थी लोगों ने कहा था कि वहाँ पर ठंड बहुत होती है तो बड़िया ब्लैंकेट लेकर गए थे पर अंदाजा ही नहीं था कितनी ठंड है उपर सोना पड़ता था खुले में और तीन डिगरी तक टेंपरेचर आता था तो नीचे एक दरी बिश्टी थी उसके उपर सोते थे और उस पर एक ब्लैंकेट लेते थे तो दो दिन में अकड गए फिर कहा माराज हम नहीं सो सकते हमको आदत नहीं इतनी ठंड की तो फिर माराज ने एक छोटी सी जगा और दे दी कि जहां पर हम सो पाए ऐसे करते 25-26 तारीक आई और शंकराचारे जी और कई धर्माचारिय इनके साथ हम लोग पैदल निकले मुझे याद है इलाबाद से फाफा मोह फाफा मोह से प्रताब गड ऐसे रास्ते से हम लोग निकले काफी दूर तक गए पता नहीं 25-30 किलमेटर रात हो गई साथ साड़े साथ बजे का समय था और एक बहुत बड़े पुलिया पर पूरे इस प्रसेशन को आने दिया शुरू किया और फायर शुरू किया पहली बार गोलिया चलते देखी गोलिया आंग पे नहीं चल रहे थी उपर चल रहे थी लेकिन ऐसी चल रहे थी और जो सामने थे हम लोग सामने थे डंडे लगे तो हम पीछे गए पीछे वाले सामने आप समझ सकते पीछे से भी डंडे चल रहे हैं सामने से भी चल रहे हैं सब एक दूसरे को बचा रहे हैं ऐसे में धर्माचारियों को गाड़ी में बैठा कर वो ले गए कुछ लोग वहां से कूद गए एक देड़ घंटा जबरदस्त लाठी चार्च किया और उसके बाद जब सारे लोग शांत हुए तब कई गाड़िया लाई गई बसे लाई गई उन बसों में भरकर लॉक मारकर सीधा 500 किलमेटर बदायू ले गए और सेंट्रल जेल बदायू में हमको बन कर दिया और फिर सेंट्रल जेल बदायू में करीब 13-14 दिन हम लोग थे लेकिन सेंट्रल जेल बदायू में भी मुझे याद है कि जो वातावरण वहां का था हम लोग तो कईदियों को भी रामधुन सुनाते थे और उनको भी हमारे साथ रामधुन सुनने पर मजबूर करते थे वो भी हमारे साथ गाते थे और सबसे महत्व की बात यह थी कि लोगों का उत्सा जो था सारे कारसेवकों ने उस समय देखा है कि उत्तरपदेश का एक-एक व्यक्ति कारसेवकों को मदद करता था अगर किसी छोटे से चाय के ठेले पे हम एक कुलड में चाय ले ले और उसको पता चल जाए कि ये कारसेवक है तो पैसा भी नहीं लेता था और बदायू में भी ये हालत थी कि महां का जिस दिन कर्फी उटता था तो जेल के अंदर इतना खाना बाहर से आता था जिस दिन नहीं होता था उस दिन तो जेल में वो दो सूखी रोटी और आलू मिल जाता था पर जिस दिन उटता था उस दिन लोग पतानी अपने घर के पकवान बना बना कर भेज़ देते थे और सबसे बड़ी बात ये थी उस जेल का जो जेलर था उस जेलर के दोनों बेटे कार सेवा में गए हुए थे और इसलिए वो भी एक प्रकार से कार सेवक ही था और फिर माँ सुबह शाखा लगाते थे शाम को भाषण होते थे फिर एक बरैक से दुसरे बरैक भाषण देने के लिए जाते थे और मुझे याद है कि टेलिफोन नहीं था कोई साधन नहीं था मोबाइल का तो सवाल ही नहीं था तो हम लोगों ने थोड़ा घर पे क्या हलत होगी इसलिए फिर जब वो खानावन आते थे उसको पटा के हमने पोस्कार समंगवाए और सब ने अपने घर पोस्कार बेज़े कि हम लोग ठीक है जेल में है छूट के वापिस आ जाएंगे लेकिन जब 14 दिनों के बाद पन्दुनाओ के बाद चुटकर हम हमारे घर पोचे नाकपूर उसके दूसरे दिन वो पोस्कार बिला तब तक वो पोस्कार आया ही नहीं था और घर पे सारे लोग परेशान किसी ने के दिया इनको गोली लग गई किसी ने कहा जखमी हो गए हुआ तो कुछ नहीं था पर घर पे सारे परेशान थे और फिर यह सारा तीस की घटना हुई उसके 6-7 दिन बाद हमको छोड़ा और फिर हम अपने ट्रेन में बैठकर वापिस नाकपूर पहुचे और मुझे याद है कि उसके बाद कई कारेक्रम उत्सा था मैं ऐसा मानता हूँ कि जो हर उस समय का कार से वक्ता हर उस समय का स्वयम से वक्ता उसके मन में एक ही भावना थी कि हमको यह कलंक मिटाना है यह हमारे लिए मंदिर मस्जित का प्रश्ण नहीं है कोई एक धाचे से हमको कोई फरक नहीं पड़ता है यह हमारी असम 92 में फिर एक बार कार सेवा का ऐलान हुआ तब एक फायदा था बले देश में नर्शे राव जी की सरकार थी लेकिन प्रदेश में कल्यांड सिंग जी की सरकार थी और इसलिए बिना किसी रुकावट के हम सीधे पहुचे इलाबाद बढ़िया गंगासनान किया दूसरी ट्रे उसकी ने बताया बड़े बड़े टेंट बने हुए थे सारी व्यवस्ताहिए वहाँ पर थी उन टेंट में गए फिर हमारे साथ एक हमारा मित्र था उसने कहा कि मेरे करीबी रिश्टेदार है और यहां पर एक काला राम मंदिर है अध्या में उसके वो पुजा रिये है में आकर यहां भी खाना खाते थे शरीव में नाने भी जाते थे पाच दिसंबर को सब को यह बताया गया कि कल कार सिवा में सब को उपस्तित रहना है और जो इंस्ट्रक्शन आएंगे उसको फॉलो करना है एक एक आपको मिट्टी दी जाएगी वो मिट्टी बाशन चल रहे थे रामजन मुहमी के बारे में बताया जा रहा था और अचानक कुछ योकों ने उस धाचे के और दोड़ना शुरू किया और वो चड़ गए और फिर सारे के सारे लोग फिर कोई सुनने को तयार नहीं था फिर कोई अनुशासन नहीं था एक ही सब के मन में था चाये जो हो उसको तोड़ रहा है कि कुछ लोग बैठकर मतलब शब्द बहुत गलत है पर अपने जान की परवा किये बिना जैसे उस डंगाल पर बैठकर डंगाल तोड़ते हैं वैसे उसके उपर बैठकर उसी को तोड़ रहे थे कि कि उसको जान की परवा नहीं थी एक ही बात थी कि क करलंग को मिटाना है कि ही हम सब लोग जानते हैं कि 15 28 में मीरबाकी ने प्रभु का मंदिर तोड़ा और क्यों तोड़ा यह कि वह जानते थे कि इस देश के अंदर अगर हमें राज करना है तो इस देश की दो असमिता है एक प्रभु श्री राम है दुसरे प्रभु श्री कृष्ण है इन दो असमिताओं को मिटाने के सिवा हम राज नहीं कर सकते उनको पता था कि इस देश में जो देश की आत्मा है वो प्रभु शिराम है अगर इस देश के आत्मा को हम नष्ट करेंगे अगर इस देश के वीरों को हम बताएंगे कि देखो तुमारे शिराम तुमको बचा नहीं सकते हम तो इतने महान हैं कि तुमारे राम जी का मंदिर भी तोड़ सकते है और वहाँ पर हम मस्जिद भी बना सकते हैं और इस भावना से वहाँ पर जो राम मंदिर था उसको तोड़ा गया और इस भावना से वहाँ पर वो धाचा बना उस धाचे में कभी वहाँ पर उस मस्जिद में जाकर या उस धाचे में जाकर किसी नमाज नहीं पढ़ी नमाज पढ़ने का वो कोई पुजास्तल नहीं था कोई मुसल्मानों के लिए वो कोई बहुत बड़ी जगा नहीं थी केवल भारतियों को पराजित मानसिक्ता में लाने के लिए और भारतियों की मनोरुत्ति को भारतियों क के तेज को समाप्त करने के लिए हिंदू के तेज को समाप्त करने के लिए उस समय वहां पर वो कलंग का धाचा तयार हुआ था और उस कलंग को मिटाने की बात थी उस कलंग को मिटा कर जहां पर रामलला का मंदिर था जहां उनका जनम हुआ वही पर रामलला का मंदिर बने इ समय लग रहा था मुझे याद है चार साड़े चार पौने पाच बज गए थे बीच में किसी ने कह दिया कि CRPF आ रही है रास्ते रोकना है चले गए हम लोग रास्तों पर सोए कोई CRPF नहीं आई वापिस हम लोग आए तब तक बहुत प्रयास चल रहे थे और तकरीबन बड़े व्यक्ति हमारे नाकपूर से हमारे साथ आये थे और जैसे धाचा गिरा वो व्यक्ति मानों 20 साल के हो ऐसे नाचे है और वहां पर उस समय का जो उत्साहता जो उल्हास था जो कारसेवक यहां पर है जो वहां पर मौजूद थे उन्होंने वो देखा होगा मैं ऐसा म को वहां पर देखने को मिला और वो ढाचा तूटा और ढाचा तूटने के बाद कारसेवक रुके नहीं तुरंत जमीन को साफ करके सीडिया बनाने का काम शुरू हुआ क्योंकि रामलला को दूसरे जगा रखने ही सकते थे रामलला को विराजमानी करना था और कारसेवकों रातो रात छोटा मंदिर बन गया उसकी सिडिया बन गई और जो हम कहते थे रामलला हम आएंगे मंदिर वही बनाएंगे वह मंदिर 6 दिसंबर 1992 की रात को ही बना उसके बाद नारा रामलला हम आएंगे मंदिर वही बनाएंगे नहीं था उसके बाद नारा था रामलला हम आ कि उस रात को तो हम काला राम मन्दिर में Sheway और हमको पता ही नहीं रात में किस प्रकार से जो सारे टेंट है उसके उपर पि लाठी चार्ज हुआ लोगों को बहार निकाल दिया अब लोग सुबह उठे और रहार निकले और कंचल अब मां की पी-ए-सी जो वहां का रिसोर्ट फोर्स हो यह सारे जवान हो मतलब आप लोगों को भी याद होगा महां का एक नारा उस समय हुआ करता था कौन करे मंदिर निरमाण पुलिस पी-ए-सी और जवान और पुलीस के सामने जब यह नारा लगा जाता था तो वो भी नारा ल सब को बसो से लखनाव बेजेंगे और 90 प्रतिशत लोग चले गए अध्या खाली हो चुकी है अबने का कि भाई हमको तो कोई आदेश ही नहीं है तो फिर महनत अवेदिनाद जी के अखाडे में हम लोग चले गए हमने का चलो महन जी उस समय राम जनुमी नयास के अध्यक्ष नेजी थे यह सारे आंदोलों का नेतृत्व करते थे जो हमारे योगी दी के गुरू अमने उनके अखाडे में गये मत में गये तो वहाँ पर वह तो नहीं थे वहाँ पर अचारे धर्मेंरजी मीले अमने धर्मेंरजी को पूछ है हमने का क्या आदेश है धर्मिनर जी उन्होंने का देखिए अभी आयोध्या खाली हो गई है अपना काम हो गया है मैं भी चला आप लोग भी चलिए तो गए फिर बस में बैठे और बस में बैठकर हम लोग लखनो की और निकले लेकिन लखनो को उनको छोड़ना नहीं तो उन फिर उनको ध्यान में आया कि कहां ये जंजट आप लोग पाले ये रास्ता रोको करेंगे तो वापिस हमको बसे दी और फिर लखनो हमको भेजा और फिर लखनो में हमको ट्रेन मिली ट्रेन में बैठकर निकले और जिस प्रकार से बताया मतलब कुल मिला कर नाकपूर एक द चलते थे फिर दो-तिन घंटे निकलते थे ऐसा करते करते फिर हम लोग जाकर नाकपूर पहुचे और मुझे ऐसा लगता है कि एक बड़ा ही रोमांचकारी अनुभो रहा और मैं तो वह सोभाग्य शाली व्यक्ति हूँ कि जब तिसरी कारसेवा हुई अटल जी के जमाने मे उस समय भी उस कारसेवा में मैं गया उस समय मैं विधायक बन चुका था मैं एमेले था लेकिन उस समय भी अन्द रिजोड डब्बे में बैटकर अपने लोगों को लेकर बिना टिकेट से वापिस गया लखनो लखनो में हम लोग रेलवे स्टेशन पर प्लैटफाम पर ही सो हुए फिर दूसरे दिन वापिस फिर क्योंकि उस समय वापिस राज मयावती मुलयाम जी का आ गया था तो वापिस रोका टोकी चालू थी और फिर हम लोग वहां से फिर वापिस ट्रेन पकड़कर अयोध्या के और निकले रोका गया वहां से फिर 35 किलमेटर पैदल चले औ और उस कार सेवा के समय फिर वो आठल जी की सरकार ने जो मंदिर के जो खंबेवगरा तयार हो थे उसको स्विक्रूत करके और ये जोशित किया कि अब सरकार इस मंदिर को बनाएगी तो मुझे लगता है कि मेरे जैसा आपके जैसा एक जो कार सिवक है कि जिसने इस सारे आंदोलन में अपना सहभाग लिया है उसके लिए कल का दिन एक प्रिरणा का दिन है कल का दिन एक ऐसा दिन है क्योंकि कई बार ये लगता था कि क्या हम अपने इस जीवन में प्रभु श्रीराम जी का मंदिर बनता हुआ देखेंगे और कई बार ये प्रश्ण भी आता था और कुछ लोग तो ये भी कहते थे मंदिर वही बनाएंगे तारीक नहीं बताएंगे हमारे दोस्त भी लिखते थे पेपर में भी लिखते थे उनके नाक पर डंके की चोट पर मंदिर वही बनेगा शान से बनेगा और कल बनेगा और कल से शुरुआत होगी मैं हमारे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी इनका आभार व्यक्त करता हूँ कि जिन्होंने इस प्रश्ण को बड़ी ही अच्छे तरीके से इसको सुलजाया और भारत के सरवोच नयायला का भी आभार विक्त करता हूँ कि उन्होंने तथ्यों के आधार पर देखिए सच छुप नहीं सकता सच परेशान हो सकता है वो पराजित नहीं हो सकता और हमारे सुप्रीम कोट में ये दिखा आर्केोलोजिकल सरवे ने ये बताया कि यहाँ पर मंदिर था मंदिर के सारे आउशेश मिले और आज वहाँ पर मंदिर बनाने का काम शुरू हो रहा है यहाँ पर देखिए अटल जी की लाइने लिखी हुई है हिंदों ने कभी किसी के दूसरे धर्म के पूजास्तलों पर कभी आकरमन नहीं किया दुनिया में ऐसी कोई घटना नहीं है कि जिस घटना में हिंदों ने कोई चर्ष तोड़ा हो हिंदों ने कोई मस्जिद तोड़ी हो यह अटल जी के शब्देया लिखे गोपाल राम के नामों पर कब मैंने अत्या चार किये कब मैंने काबूल में जाकर मस्जिदे तोड़ी शत शत मानो जीतने का संकल्प रगरग हिंदू मेरा परिचे यह अटल भिहारी बाचपेई जी ने जो हिंदुत्व की व्याक्या की है उस व्याक्या को परिभाशित करने वाले हम सारे हिंदु है हमने कलंग को मिटाया है हम किसी दूसरे की पूजास्तली को कभी तोड़ नहीं सकते और सुप्रीम कोट ने भी ये बता दिया कि हाँ जी ये तो ढाचा विवादित था ये तो र तर्रीम जी का मंदिर बलेगा और राम लला वही पर विराजमान होगे और हम सारे लोग उस भव्य मंंदिर को देख पाएंगे मैं फिर एक बार हम सब की और से प्रद्धान का भी बहुत-बहुत आभर्वेक्ट करता हूं सारे धर्माचारियों का भार्वेक्ट करना चाहता हूं जो हमारे कार सेवक्ष शहीद हुए कही कार सेवकों को शहादत दिनी पड़ी हमारे कोठारी भाई जिन्होंने जब परिंदा भी पर नहीं मार सकता ऐसा कहा गया तो उपर चड़कर जंडा लहराया और वो जंडा लहरा रहे थे भगवी पता का फेरा रहे थे और मुलायम जी की पुलिस गोलिया जाड रहे थी एक गोली एक भाई की शरीर में दूसरी गोली दूसरे भाई के शरीर में वही भगवा जंडा लेकर वही पर उनकी मृत्य हुई उनको ठारी भाईयों को भी मैं अपनी और शे शद्धांजली देना चाहता हूं सारे के सारे शहीदों को शद्धांजली देना चाहता हूं और फिर एक बार आप सभी का जिन लोगों ने प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से इस राम जन्मभू मी अंदोलन में सहह बगीताली उन्जर्वी का अभार व्यक्त करता हूं मुंबई भारती जन्ता पारटी का अभार व्यक्त करता हूँ राजेश का अभार व्यक्त करता हूँ कि आपने बहुत अच्छा कारolyakram यहाँ पर रखा और कल सब लोग ये जो कारolyakram होगा वो कारolyakram देखिए अपने अपनी जगह पर जिस प्रकार से हरशोल लास के साथ हम लोग हरश प्रगट कर सकते हैं वैसा कीजिए शाम को दीपक जरूर जलाइए कल फिर एक बार दिवाली है कल फिर एक बार प्रभु श्री राम वनवास से वापिस आ रहे है और इसलिए फिर एक बार दिवाली मनाईए बुलिये जे श्री राम, जे श्री राम, जे श्री राम, सियाबला रामचंडर की, पवनसुता हनुमान की, उमापति महादेव की, बुलजी बाई सबसंतन की, सलातन हिंदु धर्म की, जे श्री राम.